नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम इतिहास के पन्ने। अभी हाल में नई दिल्ली में G20 groups of nation के फॉरेन मिनिस्टर्स के विदेश मंत्रियों की बैठक हुई थी। बैठक के समाप्ति के बाद एक जॉइंट कम्युनिकी रिलीज नहीं हो पाया, क्योंकि अलग-अलग जो मिनिस्टर्स थे वेस्ट और रशिया के, उनके बीच में Ukraine को लेके जो युद्ध चल रहा है उस पर कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ। तो उस समय बात चली कि शायद कोई अगर एक मिडिल पाथ एडवोकेट करने वाला कोई प्लेटफॉर्म होता। खैर, उसके बारे में हम बात बाद में करेंगे। इस मीटिंग के समय मेरे को जब दिल्ली में मीटिंग चल रही थी G20 की, तो मुझे 40 साल पुरानी एक और मल्टीलैटरल एक संस्था की मीटिंग, बहुत बड़ी हेड्स ऑफ स्टेट की समिट दिल्ली में हुई थी। Non Alinged Movement की मार्च उन्नीस सौ तिरासी में सातवीं Non Alinged Movement की समिट हुई थी। Indira Gandhi को चेयरमैनशिप मिली थी। Indira Gandhi ने लेकिन उस तरह से ढोल नहीं बजाया था जिस तरह से सरकार ने G20 को लेके बजाया है। तो आज हम Non Alinged Movement, उसकी क्या history थी, क्यों बनाया गया था और क्या आज के युग में उसको एक तरह से एक फ्रेश डायमेंशन और पुश देने की ज़रूरत है, उसके बारे में हम बात करेंगे। मेरे साथ हैं Prabir Purkayastha, जो न्यूज़ क्लिक के मुख्य संपादक हैं और तमाम चीज़ों पे आप नज़र रखते हैं जिनमें विदेश नीति एक बहुत बड़ी, बहुत मेजर आपका एक कंसर्न एरिया रहा है। तो प्रबीर जी, हमारे कार्यक्रम में आने का और वक्त निकालने का बहुत बहुत धन्यवाद। मैं रेफ़र कर रहा था G20 meeting की और इस समय जो महसूस हो रही है कि पिछले एक साल से Ukraine में जो युद्ध चल रहा है उसको लेके, और लगातार पिछले कई वर्षों में मल्टीपोलर वर्ल्ड में एक तरह से दोबारा कई बार महसूस किया गया कि Non Alinged Movement जैसा एक प्लेटफॉर्म को दोबारा से रिवाइव करना चाहिए। 1983 की भी बात करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि वो एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट में हिंदुस्तान को Non Alinged Movement की चेयरमैनशिप सौंपी गई थी। तो मुझे सबसे पहले तो मतलब मेरा सौभाग्य था कि वो जो 1983 में जो बहुत फेमस जो फिदेल कास्त्रो ने Indira Gandhi को गले लग के हग किया था, जिसको बेयर हग बोला जाता है, उसको मतलब बहुत ही फॉर्चुनेट था कि एक युवा पत्रकार के तौर पे मैंने उसी विज्ञान भवन समारोह हॉल में देखा था। तो मैं चाह चाहूँगा कि हमारे ऑडियंस के लिए, हमारे व्यूअर्स के लिए आप थोड़ा सा हमें एक तरह से वॉक थ्रू history कराएँ Non Alinged Movement के बारे में। 1983 में किस कॉन्टेक्स्ट में Indira Gandhi ने वो सब बातें बोली थी जो बहुत महत्वपूर्ण थे और एक तरह से उनकी बातें आज के कॉन्टेक्स्ट में भी बहुत ही रिलेवेंट हैं।
मैं इतना क्या कहूँगा बारीकी से तो उस समिट को देखा नहीं था जैसे आपने देखा होगा, पर Non Alinged Movement के बारे में थोड़ा सा आज के युवा पीढ़ी को ख़ास तौर से याद दिलाना याद दिलाना ज़रूरी है, क्योंकि उसमें भारतवर्ष उस वक्त इकोनॉमिक पावर के रूप से काफ़ी कमज़ोर थे आज के कंपैरिजन में, क्योंकि आज हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी की बात कर रहे हैं और अगर परचेजिंग पावर पैरिटी देखा जाए वाकई हिंदुस्तान एक बड़ा मुल्क है, इसमें कोई दो राय नहीं, इकोनॉमिकली पावरफुल मुल्क मुल्क है।
जी। जी। बताना बहुत ज़रूरी है।
पांचवा, छठा, सातवां जीडीपी कैसे देखें आप, परचेजिंग पावर पैरिटी देखें, उस तरह से उस बहस में नहीं पड़ना चाहता हूँ। पर आज ये भी सही है कि जिस तरह अंतर्राष्ट्रीय भार उस वक्त भारतवर्ष का था, जैसे कोई बड़ा जंग होता तो उसके बीच बचाव करने के लिए उसके बारे में रवैया क्या है, उसके बारे में एक शांति के लिए जैसे Non Alinged Movement का एक रोल था, भूमिका था, आज वो भूमिका किसी की नहीं दिख रहा है। और ख़ास तौर से Ukraine युद्ध, जो कि Ukraine युद्ध कहा जाता है, रूस का आक्रमण Ukraine पे कहा जाता है, मैं समझता हूँ Ukraine के ऊपर युद्ध हो रहा है, पर रूस और नेटो के बीच में युद्ध है। और ख़ास तौर से अगर देखें सहायता, मिलिट्री सहायता जिस तरह से आ रही है वो रूस की डिफेंस बजट से ज़्यादा आ रही है Ukraine के पास इस वक्त, जो नेटो देशों की, यूरोपियन यूनियन की जो मिली जो ये एड है दिया जा रहा है, उससे आंकड़े बताते हैं।
जी। ये बहुत महत्वपूर्ण बात है।
तो उसको देखते हुए बहुत इस वक्त की ज़रूरत है कि कोई ऐसा देश या मुल्कें हो, देशें हो जो जाके इसके बीच पे कह सकते हैं हम इस पे बीच बचाव करना चाहते हैं, किस तरह से शांति के तौर हम शांति की ओर बढ़ सकते हैं। उसका भूमिका न तो G20 जो कि जिसमें रूस भी है, जिसमें चीन भी है, जिसमें वेस्टर्न पावर ज़्यादा शामिल है, उस पर नहीं हो पा रही है।
जी।
और और कोई प्लेटफॉर्म जो यूनाइटेड नेशंस की प्लेटफॉर्म हुआ करता था, और कोई इस तरह का प्लेटफॉर्म नहीं है। इसीलिए NAM, जो Non Alinged Movement के नाम से जाना जाता है, तो उसका भूमिका दो जो कहते हैं आपका एक तो सोवियत यूनियन लीडरशिप में, एक अमेरिका की लीडरशिप में, नेटो उस वक्त भी था, बट नेटो सिर्फ नहीं था, उसमें सेंटो था, सियाटो था। दुनिया की मानचित्र अगर देखें हर इलाके के लिए एक डिफेंस पैक्ट अमेरिका के साथ, मिलिट्री पैक्ट अमेरिका के साथ कुछ देशों का था।
हम्म।
यहाँ पर आप जानते ही है पाकिस्तान भी उस मिलिट्री पैक्ट पे शामिल थे और इंडोनेशिया शामिल थे साउथ ईस्ट एशिया में।
जी।
मैं देश नहीं गिना रहा हूँ। और सबसे बड़ी अहम भूमिका इसमें जो था अफ्रीका और साउथ ईस्ट एशिया को लेके, जहाँ पर कॉलोनियल वॉर्स चल रहे थे।
और एशिया के।
वो अब जो कहते हैं कि पोर्तुगल बहुत बाद में उन्होंने अपना साम्राज्य छोड़ा, खासतौर से अफ्रीका में।
जी।
अभी भी उसके लिए लड़ाइयाँ बहुत सारे चल रहे हैं, उस पर आज चर्चा नहीं करूँगा।
जी। हम्म।
पर NAM का एक खास भूमिका लोग भूल जाते हैं, उसको समझते हैं दो ब्लॉक्स, आपकी वार्सो पावर्स और नेटो अमेरिका द्वारा जो
जो कोल्ड वॉर की स्थिति में जब दो ब्लॉक्स थे तो उसमें बीच में एक थर्ड मीडिएटरी रोल अदा करने के लिए Non Alinged Movement को लोग देखते
मैं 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 उसको मीडिएटरी रोल नहीं कहता हूँ, क्योंकि Non Alinged Movement के एक बहुत अलग से एक अहमियत है जो लोग भूल जाते हैं, वो है डीकॉलोनाइजेशन में हमेशा Non Alinged Movement डीकॉलोनाइजेशन के पक्ष में उसने स्टैंड लिया है।
जी। हम्म। जी। जी।
तो ये बीच बचाव करने वाली तो एक अलग भूमिका है, पर उसकी अहमियत, Non Alinged Movement की अहमियत है दुनिया की डीकॉलोनाइजेशन में वो पूरी तरह से पार्टीजन था, पूरी तरह से कॉलोनियल पावर्स का विरोध किया था, चाहे वो साउथ अफ्रीका हो चाहे वियतनाम हो, जहां पर अमेरिका और यूरोपियन पावर्स खासतौर से Great Britain, United Kingdom, France पूरी तरह से अमेरिका के साथ थे और उसके खिलाफ Non Alinged Movement हमेशा खड़ा हुआ था।
जी। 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 जी।
वियतनाम में बड़ी उनके लिए बहुत हैरानी होती थी कि आप नॉन अलाइंड कहते हो और वियतनाम वॉर में आप पूरी तरह से वियतनामीज के साथ हो। अब नॉन अलाइंड कहते हो, साउथ अफ्रीका में आप साउथ अफ्रीकन वाइट जो नेशन की जो कल्पना उसके मुखालफत करते हो।
जी। जी।
तो ये जो डिवीजन था दुनिया में, डीकॉलोनाइजेशन और एक डिवीजन था, सिर्फ दो मिलिट्री पैक्ट वार्सो पावर्स और अमेरिका के लीडरशिप में नेटो और दूसरे मिलिट्री ब्लॉक्स नहीं, और एक तीसरा शक्ति जो था इसीलिए था डीकॉलोनाइजेशन के लिए। आज इसको सिर्फ Non Alinged Movement के नॉन अलाइंड शब्दों पे जोर देके इस भूमिका को लोग भूल जाते हैं और वो भूमिका शुरू होती है एक्चुअली बंदूक से।
हम्म। जी, आपने मतलब इतिहास के उस दौर के बारे में बात कर रहे हैं, इतिहास और ग्लोबल डिप्लोमेसी की, जिसके बारे में लोग भूल गए।
Non Alinged Movement की चर्चा हम लोग कर रहे हैं। 1961 में फॉर्मली ये लॉन्च हुआ था, लेकिन आपने अभी बंदुंग की बात बोली जो 1955 में इंडोनेशिया में होस्ट की गई थी और बंदुंग कॉन्फ्रेंस दुनिया के ग्लोबल डिप्लोमेसी में एक बहुत मेजर वाटरशेड माना जाता है। 1955 यानी कि हिंदुस्तान आज़ाद होने के ठीक आठ साल बाद और हिंदुस्तान रिपब्लिक होने के ठीक ही कुछ सालों के बाद। उसमें हिंदुस्तान ने एक बहुत, और jawaharlal nehru हमारे जो पहले प्रधानमंत्री थे, ग्लोबल पॉलिटिकल ऑर्डर में एक इतना बड़ा कदम, एक तरह से एक इनिशिएटर या कैटलाइज कैटलिस्ट के तौर पे, ये इसके बारे में ज़रा बताएँगे ताकि हमारे जो श्रोता हैं वो इस चीज़ को समझ सकें कि दुनिया में छाए रहना ये कोई पहली बार हिंदुस्तान में नहीं हो रहा है, ये बहुत सदियों से होता आ रहा है।
देखिए, बंदूक कॉन्फ्रेंस पे का पहलू जब आप की पृष्ठभूमि अगर देखी जाए तो उसमें दो अलग अलग चीज़ें हैं। एक तो उसके पहले कोरियन वॉर में जो वो चल रही थी, अमेरिका चीन में जो नॉर्थ कोरिया पर लड़ाई हुई, जिसमें अमेरिका सोचा था कि हम एक झापड़ से चाइनीज़ को हटा देंगे, पर वो नहीं हो पाया।
जी। जी। सारा
उसकी बहुत सेनाएँ उसकी हताहत होने के बाद वो भी चाहते कोई बीच बचाव करे और हिंदुस्तान उसमें भारतवर्ष उसमें बीच बचाव किया था। अब जानते हैं उसमें नेहरू की क्या भूमिका रहा उसमें, और वो अभी भी लोग उसको जो उस इलाके के हैं अभी भी याद करते हैं कि भारतवर्ष का एक भूमिका रहा। पर बंदूक कॉन्फ्रेंस में और भी चीज़ें हैं। एक तो सुकर्णो जो इंडोनेशिया के उस वक्त प्रेसिडेंट थे, सुकर्णो आप याद होगा, सुकर्णो एक बार पूरी तरह से डच सेनाओं से घेर गए थे।
बिल्कुल। जी।
वहाँ पर उस वक्त बीजू पटनायक जाके नेहरू की सलाह से उनको बचा के लाए थे।
जी।
इसीलिए सुकर्णो हमेशा हिंदुस्तान भारतवर्ष के प्रति उसकी एक प्यार था। और इसके साथ साथ उस वक्त अफ्रीका का अफ्रीका का जो डीकोलोनाइजेशन प्रोसेस शुरू हुआ था, उस वक्त गोल्ड कोस्ट कहा जाता था गाना गाना को। उस वक्त बहुत बड़ी लड़ाई उस पर चल रही थी। एनक्रूमा नहीं आए थे, पर एनक्रूमा के पार्टी के लोग बंदूक कॉन्फ्रेंस में थे। तो पूरी तीनों इलाके से, अब आपकी लैटिन अमेरिका से मुझे याद नहीं है कौन आए थे नहीं आए थे, पर अफ्रीका, एशिया पूरी तरह से शामिल थे और चौ एन लाई चीन के तरफ से बंदूक में थे। और चौ एन लाई और नेहरू, ये दो लोग सुकर्णो के अलावा एक हिसाब से बंदूक कॉन्फ्रेंस पे छाए हुए थे। तो ये जो भूमिका रहा भारतवर्ष की, खास तौर से बीच बचाव करने का और डीकोलोनाइजेशन, क्योंकि बंदूक Non Alinged Movement का एक हिसाब से पथ पथ रास्ता दिखाने वाला था, ज़रूर ये है, बट नॉन अलाइन शब्द उसमें नहीं था जिस बंदूक में था।
जो
बंदूक डीकोलोनाइजेशन पे कॉलोनियल पावर्स को उस पर ज़्यादा एम्फेसिस था।
ज़्यादा एम्फेसिस था और नॉन अलाइनमेंट शुरू होती है बेलग्रेड से 1961 से। सो तब से लेके 1960 के दशक में और 70 के दशक में और आते आते 89 में जब एक तरह से कोल्ड वॉर ख़त्म होती है तो उस पीरियड में Non Alinged Movement का क्या रोल था दुनिया में?
दोनों चीज़ था, जो एक तो कहते हैं ऑनेस्ट एक अंपायर चाहिए दोनों ब्लॉक्स के बीच में, जो non line movement neutral umpire जो आपका नॉन लाइन मूवमेंट उस उस रोल को पारित करता था, उसमें टीटो भी था जो रूस से लड़ चुका था, तो वो भी था।
जी। neutral umpire.
भारतवर्ष था जिसकी दोनों डीकोलोनाइजेशन की भूमिका थी और उसके साथ साथ किसी अलाइनमेंट में नहीं गया था, किसी के साथ मिलिट्री पैक्ट में नहीं आया था, अलग रास्ता अपना अंतर्राष्ट्रीय स्तर में रास्ता।
इस पे मैं थोड़ा सा इंटरप्ट करूँगा कि आज के जो हमारे सुनने वाले हैं उनको समझाने की, क्योंकि एक अटैक होता है कि हिंदुस्तान का Non Alinged Movement के साथ बहुत ही टैक्टिकल था। दरअसल हिंदुस्तान तो सोवियत कैंप में था, क्योंकि 1971 में हमने Indo Soviet friendship treaty sign की थी। तो एक तरह से जो अमेरिकन वेस्टर्न पावर्स का, मुझे याद है कि हमारे युवा वर्षों में ये आर्गुमेंट होता था अमेरिकन ब्लॉक की तरफ से कि आप तो मतलब Non Alinged Movement तो is actually part of the Soviet bloc in disguise, ये बोला जाता था।
बिल, बिल्कुल एक हिसाब से उनकी बात सही है, क्योंकि वो चाहते दुनिया में कॉलोनीज रहे, तो अब अफ्रीका में बुलबाला किसकी रहे, France, England, Spain, Portugal colonies थे, वो वहाँ रहे, तो उनकी कॉलोनियल एम्पायर्स बरकरार रहे।
जी।
वो यूनाइटेड नेशंस से लेकर हर प्लेटफॉर्म में उनकी वही कोशिश रहती थी, हर नेशनल लिबरेशन स्ट्रगल का उन्होंने विरोध किया था, वेस्टर्न ब्लॉक जिसे आप कह रहे हैं।
जी।
और उसके साथ साथ भूलना नहीं चाहिए, आपका गोवा में जब आपका ट्रूप्स मार्च करके पोर्टुगास पोर्टुगल को भगा देता है, यूनाइटेड नेशंस में सिक्योरिटी काउंसिल में रेजोल्यूशन लाया था अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस कि इंडिया को कंडेम किया जाए और इंडिया को कहा जाए कि पोर्टुगल को हस्तांतर करे गोवा फिर।
भगा रहे थे, हाँ। ठीक हो। जी।
तो ये जो डीकोलोनाइजेशन की जो टक्कर है, इस पे कोई दो राय नहीं। मैंने पहले जो कहा कि भारतवर्ष डीकोलोनाइजेशन के पक्ष में था, इसीलिए वेस्टर्न कॉलोनियल पावर्स जो मैं जिसके आज के तारीख में जो जी सेवन को कहता हूँ, जिसको कह, मैं कहूँगा सेटलर कॉलोनियल पावर्स और एक्स कॉलोनियल पावर्स मिलके जो क्लब बनाया है, वो चाहते थे वो क्लब के बुलबाला रहे।
जी।
71 भारतवर्ष ने इंडो सोवियत एग्रीमेंट किया था। साफ है कि बांग्लादेश का युद्ध की तभी से तैयारी थी और उनको मालूम था कि वो अगर हस्त, वहाँ हस्तक्षेप करेंगे, इंडियन ट्रूप्स जाएंगे तो अमेरिका आएगी।
तो अमेरिकन पाकिस्तान को सपोर्ट करेगी।
पाकिस्तान को सिर्फ सपोर्ट ही नहीं करेंगे, मिलिट्री इंटरवेंशन भी कह सकते हैं। और आपको याद होगा सिक्स हाँ सेवेंथ फ्लीट वो ढाका के तरफ आ रहा था जब इंडो सोवियत ट्रीटी की वजह से हमें एक हिसाब से एक अम्ब्रेला मिला कि इसमें अमेरिका अगर आएगा तो रूस भी आ सकता है।
सेवेंथ फ्लीट, बिल्कुल बिल्कुल।
तो अल्टीमेटली ढाका के पतन होने के बाद सिक्स सेवेंथ फ्लीट चलना बंद किया ढाका की तरफ़।
जी जी।
तो ये तो एक ऐसा क्या कहेंगे फुटबॉल का गेम नहीं था ये तो रियल पॉलिटिक था।
राइट।
और 71 में हमने इंडो सोवियत एग्रीमेंट भारतवर्ष ने इसीलिए किया था कि बांग्लादेश वार के पृष्ठभूमि में वो इस हमारे लिए ज़रूरी था। पर इस पर कोई दो राय नहीं है डीकॉलोनाइजेशन मुख्य कॉन्ट्रडिक्शन उस वक्त दुनिया में था हमारे नज़र में। और सिर्फ़ सोवियत संघ के द्वारा दूसरे socialist bloc versus imperialist bloc वो भी कॉन्ट्रडिक्शन रहा दुनिया में बहुत बड़ा। पर हमारे जहाँ हम बैठे हुए हैं क्या कहेंगे ग्लोबल साउथ में बैठे हुए हैं एक्स कॉलोनी में बैठे हुए हैं हमारा संबंध क्या कहेंगे खून के संबंध कहिए दिल के संबंध कहिए डीकॉलोनाइजेशन से जुड़ा हुआ है।
जी।
और इसीलिए मैं Non Alinged Movement के दोनों पक्ष एक तो बीच बचाव करने वाले जो आपने ज़िक्र किया और डीकॉलोनाइजेशन दोनों पक्ष को एक साथ देखता हूँ।
जी जी। और
और इसीलिए वेस्टर्न नज़र से हम सोवियत कैंप में है क्योंकि सोवियत यूनियन चीन इतना नहीं सोवियत यूनियन डीकोलोनाइजेशन में जितना सहायता चाहे अंगोला हो चाहे मोजाम्बिक हो चाहे दूसरे मुल्क हो अफ्रीका में ख़ास तौर से जितना सहायता किया है साउथ अफ्रीकन जो कॉमरेड्स है बताएँगे आपको कि हमको शिक्षा मिलिट्री शिक्षा हमें मिली सोवियत यूनियन में कैसे लड़ना है।
हाँ बहुत सारे जी
जाके उन्होंने साउथ अफ्रीका में आर्म स्ट्रगल जो शुरू किया था।
जी जी।
तो इन सब इतिहास को अब भूल के सिर्फ़ सोवियत कैंप वर्सेस अमेरिका जो कैंप की जो बात करते हैं हम किसी के कैंप फॉलोअर्स नहीं थे और दुनिया के ज़्यादातर मुल्क अपने आप को कैंप फॉलोअर्स नहीं मानता है।
जी।
वो अपने आज़ादी और कैंप फॉलोइंग का फ़र्क क्या है उनको करना आता है।
जी। बहुत लोगों का मानना है कि 1970s और 1980s का पहला हिस्सा मतलब पिचासी छियासी तक जब तक पेरेस्ट्रोइका और ग्लासनोस्ट जैसी चीज़ें पॉलिटिकल वोकेबलरी के हिस्से नहीं बने थे वो एक तरह से Non Alinged Movement का गोल्डन पीरियड था। 1960s एक तरह से प्रिपरेटरी लॉन्च पैड किस्म का था। लेकिन उसी पीरियड में जो गोल्डन पीरियड था उसमें दुनिया में जो बदलाव आ रहे थे जो इमिनेंट चेंजेस आ रहे थे 1989 के बाद से जिस तरह से सोवियत यूनियन का डिसइंटीग्रेशन हुआ उसके बाद Non Alinged Movement के जो टॉप लीडर्स थे उसमें हिंदुस्तान के भी लीडर्स थे नरसिम्हा राव तब तक प्रधानमंत्री बन गए थे 91 में। तो एक तरह से Non Alinged Movement को रीफैशन या रीमॉडल करके अपने अपने अपना रेलेवेंस को नहीं बना पाए। इसके बारे में आपकी क्या सोच है?
देखिए जब एक यूनिपोलर दुनिया बन जाती है एक ही पोल है एक ही दुनिया का जो कहते हैं हेजेमॉन एक ही बादशाह है
जी।
जी।
तो एक ही शहनशाह है जो बन गया था नाइन्टीज़ के बाद। गोर्बाचोव जो रूस का जो हालत किया, जिस तरह से रूस का सोशलिज्म ही ख़त्म कर दिया, सोवियत यूनियन ख़त्म हो गया, तो उसके बाद लगा कि
जी। ईस्टर्न यूरोप के सारे कंट्री देश जो हैं वो सब विभाजित हो गए, बिल्कुल
विभाजित हो गए और सो, सोशलिस्ट सोशलिज्म से अपने आप को कैपिटलिस्ट मुल्क बनाना शुरू कर दिया।
बन गए
तो इसके बाद लगा था कि दुनिया में शायद एक बहुत बड़ा अमेरिकन सेंचुरी होगा, सौ साल होगा। रोम जैसे यूरोप के पूर, पूरा राज किया था, अमेरिका दुनिया पे पूरा राज करेगा और सब Non Alinged Movement के जो नेतृत्व वाले देश थे वो सब अमेरिका के साथ अपना साठगांठ शुरू किया कि कैसे हम अपना इस बादशाह के साथ बिल्कुल शहर।
वाले जो देश थे। जी। उसमें हिंदुस्तान भी शामिल था,
देखिए हमारा तो कुछ हद तक फ़र्क यह है कि हमारा साइज़ है, तो इसीलिए हमें उस तरह से हम सर झुका के नहीं चलते जैसे दूसरे मुल्कों को चलना पड़ता है।
चलना पड़ा।
तो पर यह भी साथ है कि यूनिपोलर वर्ल्ड में एक एक सिंगल पोल जब होगा दुनिया में तो कैसे हमको बर्ताव करना चाहिए, अमेरिका के साथ साठगांठ करना चाहिए, अमेरिका के साथ संबंध सुधर, सुधर सिर्फ सुधराना नहीं, उनको पूंजी को हमें देश के अंदर बुलाना चाहिए, सब बातें हुई।
हम्म।
और इस वक्त नॉन अलाइनमेंट के फ़र्क जो है, जो आप पहले जिक्र कर रहे थे, वही है कि हम अब कह रहे हैं कि हमको मल्टीपल अलाइनमेंट्स करना चाहिए।
क्योंकि अब तो ये तय हो गया कि यूनिपोलर वर्ल्ड तो है नहीं, अब तो मल्टीपोलर वर्ल्ड की रियलिटी हम फेस कर रहे हैं।
इसीलिए कह रहे हैं कि मल्टीपल, तो इसीलिए कह रहे हैं कि मल्टी अलाइनमेंट्स, नॉन अलाइनमेंट जगह पर मल्टीपल अलाइनमेंट्स करना चाहिए।
तो हाँ।
जयशंकर जी को पूछना चाहिए, हमारे जो फॉरेन मिनिस्टर, इसका मतलब क्या है, मैं उसका एक इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी और मल्टीपल अलाइनमेंट्स पे क्या फ़र्क है, मैं उनसे पूछना चाहूँगा, क्योंकि वो इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी की बात नहीं कर रहे हैं, उनको मल्टी अलाइनमेंट्स की बात कर रहे हैं।
जी। जी।
इसीलिए मुझे लगता कि ये रास्ता हमारे जैसे मुल्क के लिए, जितना बड़ा मुल्क है, उसके लिए संभव नहीं है। हम चाहेंगे भी तो उस तरह से कर नहीं पाएंगे। वो भविष्य बताएगा क्या सही है क्या गलत है।
तो एक आखिरी सवाल, Non Alinged Movement की बात से शुरुआत किए थे कि 40 साल पहले हिंदुस्तान में सातवां समिट हुआ था जिसमें हिंदुस्तान ने बहुत बड़ी रोल अदा की थी, Indira Gandhi चेयरमैन बन गई थी Non Alinged Movement की। तो 40 साल बाद दुनिया में जो कुछ बदलाव आया है उसमें होने के बाद आप आइडियल सिचुएशन में हिंदुस्तान से किस तरह के इनिशिएटिव्स की उम्मीद रखते हैं ताकि हम एक तरह से दोबारा जो मल्टीपल पोलर मल्टीपल पोल्स वाली जो दुनिया है उसमें हिंदुस्तान एक लीडरशिप दे सके अपने तरह के सोचने वाले मुल्कों को?
देखिए, आज शायद कोई भी देश किसी और देश का लीडरशिप आसानी से मानेगा नहीं, तो इसीलिए एक ऐसे कलेक्टिव बनाने की ज़रूरत है जो लगे लोगों की लार्जर इंटरेस्ट देशों की उसमें कैसे वो प्रोटेक्ट कर सकते हैं।
जी। जी।
और उस पर साफ है कि ख़ास तौर से रूस Ukraine नेटो की लड़ाई में जो देखने को मिल रही है, वेस्टर्न पावर्स ने कहा ये रूस का आक्रमण Ukraine पे गलत है। इसमें बहुत सारे देश उसमें सहमति प्रकट किया, यूनाइटेड नेशंस उनके लिए वोट भी दिया।
जी।
ये भी कहा कि जो बॉर्डर्स है उसको अगर देशों के बीच में हम इस तरह से डिस्टर्ब करेंगे तो हमारे जितने बॉर्डर्स है उस पर सब सवाल आ सकता है और अमेरिका आप जानते हैं मेक्सिको के बीच में भी ये सवाल आ सकता है, इसीलिए इसको हम डिस्टर्ब नहीं करना चाहिए, इसीलिए उन्होंने उसके खिलाफ, रूस के खिलाफ वोट दिया।
जी।
पर जब सैंक्शंस की बात आई, सिर्फ चंद चंद तीस एक देश उस सैंक्शन में शामिल शामिल हुए, ज़्यादातर देश शामिल नहीं हुए।
जी, शामिल हुए।
उन्होंने कहा कि इस सैंक्शंस पे हम शामिल नहीं होंगे, रूस के साथ हमारा अर्थव्यवस्था चलता रहेगा, आमदनी वो हमारा आदान प्रदान जो भी है चलता रहेगा, इंपोर्ट एक्सपोर्ट चलता रहेगा।
जी।
तो ये दर्शाता है कि Non Alinged दुनिया एक ऐसे ही बन रही है, पर उस दुनिया को लीडरशिप भारतवर्ष देगा या नहीं ये डिपेंड करता है हम के ऊपर।
हम्म। हम्म। भारत की सरकार के ऊपर बहुत हद तक डिपेंड करता है।
और जब तक आप कहेंगे मल्टीपल अलाइनमेंट्स कर, करेंगे तो मैं उसको समझ नहीं पाता हूँ। मैं ये समझता हूँ कि इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी आप रखेंगे, पर मल्टीपल अलाइनमेंट्स का अर्थ वो मुझे समझ में नहीं आता, क्योंकि हमारे अलाइनमेंट अपनी जनता के साथ होनी चाहिए और उसका क्या हित है उसके हिसाब से हमारी क्या फॉरेन पॉलिसी होना चाहिए, जिसको किसी ने कहा था फॉरेन पॉलिसी इंटरनल पॉलिसी का रिफ्लेक्शन है, उसको मान के हमें चलना चाहिए।
जी। जी। जी, बहुत बहुत धन्यवाद प्रवीर जी। जैसा हमेशा होता आया है, आपने बहुत सवालों के जवाब दिए और कुछ नए प्रश्न भी सबके सामने रख दिए जिनका जवाब शायद आज की दुनिया में हमारे सामने बहुत ढूंढना बहुत ज़रूरी है, लेकिन फ़िलहाल किसी के पास नहीं है। बहुत हद तक डिपेंड करेगा कि भारत की सरकार किस तरह की विदेश नीति आने वाले वक्त में परस्यू करती है। इसी के साथ आज का कार्यक्रम ख़त्म। नमस्कार।